इसके पूर्व वाले वीडियो में हम सबों ने ECCE का अर्थ समझ लिया है। ECCE संक्षिप्त रूप है early childhood care and education का, और इस इंग्लिश विस्तारित रूप का अगर हम हिंदी करते हैं तो हिंदी बनता है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा। और इसका अगर संक्षिप्त रूप हम लिखते हैं हिंदी का तो प्रावादेसी बनता है। Early childhood care and education का संक्षिप्त रूप है ECCE, और इस इंग्लिश स्वरूप का हिंदी है प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा, संक्षिप्त रूप इस हिंदी का प्रावादेसी। इसे भली भांति हम सबों को याद रखना है ताकि बार बार इसे बताना ना पड़े, बोलना ना पड़े। हम काम चलाएंगे ECCE से, और ECCE का मतलब होगा प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा से संबंधित बातें। और ECCE पाठ्यक्रम जो लाया गया है शिक्षा विभाग के द्वारा, तो इसमें क्या कुछ बताया गया है, क्या कुछ खास बात है, उसके ऊपर आज हम लोग विचार करेंगे। तो ECCE शिक्षा शास्त्र की एक विशेष शाखा है जिसके अंतर्गत 6 वर्ष तक के बच्चों के समग्र विकास से संबंधित बातों को बताया गया है। इस पाठ्यक्रम में उन बातों को समाहित किया गया है जो प्रारंभिक बाल्यावस्था में बच्चों के ऊपर ध्यान देने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो ECCE को यदि हम परिभाषित करना चाहें तो परिभाषा कुछ इस किस्म से बनेगा कि ECCE शिक्षा शास्त्र की एक विशेष शाखा है जिसमें 6 वर्ष तक के बच्चों के समग्र विकास से संबंधित बातें विस्तार पूर्वक बताई गई हैं। तो इस कोर्स के लिए परीक्षा भी देना है और परीक्षा में प्रश्न भी पूछे जाएंगे, और प्रश्न किस किस्म के पूछे जाएंगे वो सारी बातें बताई जाएंगी आगे। फिलहाल आज हम जान लेते हैं कि प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा, तो प्रारंभिक बाल्यावस्था है क्या? प्रारंभिक बाल्यावस्था 0 से 6 वर्ष तक के आयु वर्ग के बच्चों की अवस्था को माना जाता है। शून्य का अर्थ है गर्भावस्था से लेकर 6 वर्ष तक के बच्चों का जो उम्र है वो प्रारंभिक बाल्यावस्था माना जाता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था को व्यवहारिक दृष्टिकोण से 3 चरण में बांटा गया है। प्रथम चरण गर्भावस्था से जन्म तक का काल है। द्वितीय चरण जन्म से 3 वर्ष तक का काल है और तृतीय चरण 3 से 6 वर्ष का काल है। बच्चों का प्रारंभिक बाल्यावस्था गर्भावस्था से लेकर 6 वर्ष तक के आयु को माना जाता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था को पूरी तरह हम समझ पाएँ और कब क्या बच्चों को इस अवस्था में ज़रूरत पड़ेगी, जहाँ पर हम सबों को ध्यान देना है, उस दृष्टिकोण से, उस व्यवहारिक दृष्टिकोण से हम इसे 3 चरण में विभक्त कर लेते हैं। पहला चरण गर्भावस्था से जन्म तक, दूसरा चरण जन्म से लेकर 3 वर्ष तक और तृतीय चरण अर्थात तीसरा चरण 3 से 6 वर्ष तक। और गर्भावस्था से जन्म तक क्या कुछ ध्यान देने योग्य है वो इस पाठ्यक्रम में बताया गया है। जन्म से लेकर 3 वर्ष तक क्या कुछ किया जाना है वो इस पाठ्यक्रम में बताया गया है। 3 वर्ष से लेकर 6 वर्ष तक क्या कुछ करना है वो इस पाठ्यक्रम में बताया गया है। तो फिलहाल आज के वीडियो में हम सभी कुछ खास चर्चा कर लेते हैं विषय के ऊपर। यह जो आप अध्ययन कर रहे हैं, जो आपको बताया जा रहा है, ये आपके प्रथम पत्र से बताया जा रहा है और प्रथम पत्र के आवरण पृष्ठ पर जो कुछ लिखा है एक बार आज के वीडियो में हम लोग देख लेंगे। फिर भीतरी हिस्से में जो कुछ लिखा है उसका एक झलक देख लेंगे और परीक्षा में अंक विभाजन और प्रश्न पत्र कैसे होंगे इस पर भी हम लोग एक निगाह आज डालेंगे इस वीडियो में। और तीनों चरण को विस्तार से हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। और एक ही दिन बहुत ज़्यादा सीखने से रुचि कमेगी, तो थोड़ा थोड़ा कर सीखते हैं और कुछ दिनों के बाद, कुछ वीडियो के बाद हम लोग बड़े पैमाने पर सीखेंगे और तेज़ी से इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि एक साल का ये डिप्लोमा कोर्स है और कितने महीने तो निकल चुके हैं, तो जल्दी से जल्दी हम लोग इस पाठ्यक्रम को पूरा कर पाएँ इस दृष्टिकोण से आगे वीडियो आएंगे।
जिसमें एक ही वीडियो में बहुत सारी जानकारी दी जाएगी। फिलहाल आरंभिक काल है तो हम लोग थोड़ा संभल संभल कर चलते हैं। तो आज के वीडियो में एक चीज़ याद रखना है कि ECCE पाठ्यक्रम शिक्षा शास्त्र की एक विशेष शाखा है जिसमें 6 वर्ष तक के बच्चों के समग्र विकास से संबंधित बातों को विस्तार रूप से बताया गया है और उन बातों को समझकर सीखकर हम अपने ज्ञान को बढ़ाते हैं और उसमें दक्ष होकर अपने कार्य क्षेत्र में अपने क्षमता को बढ़ा लेते हैं। तो हम सबों के लिए ये पाठ्यक्रम कार्य क्षेत्र में बहुत ही सहायक साबित होने वाला है, इसलिए हम सभी इसे गहराई से सीखेंगे। परीक्षा अपनी जगह है, पर कार्य क्षेत्र में जब काम करना होगा तब काम आए ये सीखी हुई बातें, इस किस्म से हम लोग सीखेंगे। इसलिए आरंभ में धीमा सीखेंगे और जब सीखने के प्रति हमारी अभिरुचि हो जाएगी तीव्र, तो हम लोग ज़्यादा ज़्यादा सीख करके जल्द से जल्द इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे। तो आज के वीडियो में आगे देखते हैं प्रथम पत्र के आवरण पृष्ठ पर जो कुछ लिखा है, उसके अंदर जो कुछ लिखा है, परीक्षा का अंक विभाजन किस प्रकार का होगा और परीक्षा में किस किस्म के प्रश्न पत्र पूछे जाएंगे। वैसे मैं मोटे तौर पर आपको बता दूं कि प्रश्न पत्र जो आएंगे उसमें 4 तरीके के प्रश्न होंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे जिनकी संख्या 10 होगी और प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, अर्थात 10 अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। उसके पश्चात अति लघुत्तरीय प्रश्न आएंगे जिनकी संख्या 8 होगी, जवाब 5 का देना होगा और प्रत्येक प्रश्न के लिए 2 अंक निर्धारित हैं, अर्थात 10 अंक यहाँ पर हुए। इसके पश्चात लघु उत्तरीय प्रश्न है जिनकी संख्या 8 होगी, जवाब 4 देने होंगे और प्रति प्रश्न के लिए 5 अंक निर्धारित हैं, तो यहाँ 20 अंक हुए। और उसके पश्चात दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे जिनकी संख्या 4 होगी, जवाब 2 के देने होंगे और अंक निर्धारित प्रति प्रश्न 10 होगा। तो कुल मिला के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के जवाब के पश्चात आप 20 अंक पाएंगे, लघु उत्तरीय में 20 अंक पाएंगे, अति लघु उत्तरीय के लिए 10 अंक पाएंगे और वस्तुनिष्ठ के लिए 10 अंक पाएंगे। कुल 60 अंकों का सैद्धांतिक पत्र होगा। शेष 40 अंक प्रायोगिक परीक्षा से आप प्राप्त करेंगे। परीक्षा 3 पत्रों की होगी और प्रत्येक पत्र में एक ही हिसाब है कि सैद्धांतिक 60 अंक के, प्रायोगिक 40 अंक के। तो आगे देखें, प्रथम पत्र के पुस्तक के आवरण पृष्ठ पर जो कुछ लिखा है, भीतरी भाग में जो कुछ लिखा है, और उसके पश्चात अंक विभाजन देखेंगे और अंत में देखेंगे प्रश्न पत्र का नमूना। तो आज के वीडियो में इतना ही बातें, और अगले वीडियो में फिर हम लोग प्रारंभिक बाल्यावस्था के जो 3 चरण हैं इसको विस्तार पूर्वक देखेंगे। इसके अलावा भी अन्य बातों पर ध्यान देंगे। फिलहाल मैं बता दूं कि यदि आप चाहते हैं कि ये वीडियो आपकी सेवा में प्रस्तुत किया जाए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको समय से आने वाले नए वीडियो की जानकारी मिल जाया करे। और अपने सगे संबंधियों में जिनको इसकी ज़रूरत होगी उनको ये वीडियो शेयर कर दें, और यदि वीडियो पसंद आता हो तो लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे पता चलेगा कि इस वीडियो की आपको कितनी ज़रूरत है। तो आज के वीडियो में आगे आप देखें और वीडियो उन्हीं दृश्यों के साथ प्रश्न पत्र के नमूने के दृश्य के साथ समाप्त होगा, और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में और जारी रहेगी ये 1 YEAR DIPLOMA COURSE से संबंधित बातें।
यह 1 YEAR DIPLOMA COURSE के लिए प्रथम पत्र की पुस्तक है और देखें लिखा हुआ है, पंजीकृत विद्यार्थियों के लिए निःशुल्क वितरण हेतु सुनंदनी कार्यक्रम के अंतर्गत एक वर्षीय डिप्लोमा कोर्स प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा। नीचे लिखा है 1 year diploma course early childhood care and education ECCE संक्षिप्त रूप है इसका। प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास एवं देखभाल से संबंधित बातें इस पत्र में बताई गई हैं और बच्चों का किस किस्म का विकास किस किस दिशा में होना है इस चक्र में दिखाया गया है। बच्चों के मध्य जो भी विकास है, शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, भावनात्मक विकास, ये सभी चीज़ों पर, सभी विषयों पर, सभी फैक्टर्स पर आपका ध्यान इस पुस्तक में दिलाया जाएगा। और निदेशालय समेकित बाल विकास सेवाएं आप प्रथम पृष्ठ पर देख लेंगे। और भारत का संविधान प्रस्तावना जरा इसे गहराई से पढ़ लें और देखें कि संविधान जो हमारे देश का है उसके प्रस्तावना में जो कुछ लिखा गया है, क्या संविधान के रक्षक इस पर खरे उतर रहे हैं, क्या संविधान की इस प्रस्तावना के अनुरूप संविधान के संरक्षक लोग चल रहे हैं? तो ऐसे ज़रा देख लेंगे, जेहन में रख लेंगे और देखेंगे कि क्या चल रहा है हमारे देश में। संविधान अपनी जगह, प्रस्तावना अपनी जगह, क्रियाकलाप अपनी जगह। तो देख लें, अंदर के पृष्ठ पर एक कुछ लिखा हुआ, एक वर्षीय डिप्लोमा कोर्स, प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा, 1 year diploma course, early childhood care and education ECCE। और ये प्रथम पत्र की पुस्तक है और प्रथम पत्र की पुस्तक में प्रारंभिक बाल्यावस्था के विकास एवं देखभाल, डेवलपमेंट एंड ग्रोथ से संबंधित बातें बताई जाएंगी। और ये निदेशालय समेकित बाल विकास सेवाएं, समाज कल्याण विभाग, बिहार सरकार, और बोर्ड का नाम नीचे लिखा था। और सैद्धांतिक पत्र की अंक योजना इस प्रकार है, पूर्णांक 60, उत्तीर्णांक 18। यहाँ पर आप ध्यान दें, सैद्धांतिक पक्ष 60 अंकों के और प्रायोगिक पक्ष 40 अंक के हैं, कुल 100 अंक के पत्र हैं। हाँ, उत्तीर्णांक यहाँ पे 18 लिखा हुआ है, जबकि प्रैक्टिकल वाले बुक में आप देखेंगे तो सैद्धांतिक पत्र की जो अंक योजना है उसमें उत्तीर्णांक 24 लिखा हुआ है। तो ये स्थिति आपको बिल्कुल ही कंफ्यूजन में डाल दे सकती है कि भाई उत्तीर्णांक क्या होगा। तो हम मानकर चलेंगे कि उत्तीर्णांक 24 ही होगा और 24 यहाँ पे है और 16 प्रायोगिक के लिए है। कुल 40 अंक लाने होंगे एक पत्र में सफल होने के लिए। तो ये सब कुछ अपने जहन में बिठा लें और देख लें कि सैद्धांतिक पत्र की अंक योजना में वस्तुनिष्ठ प्रश्न, दिए जाने वाले प्रश्नों की संख्या वगैरह सब लिखा हुआ है। तो आप अपने पुस्तक में इसे देख लेंगे। और नमूना प्रश्न पत्र आप देख लें, लिखा है पूर्णांक 60, समय 3 घंटे, कोर्स कोड उधर लिखा हुआ है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट यानी प्रथम पत्र से संबंधित ये प्रश्न पत्र का नमूना है। और देख लें, आपके लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न 10 पूछे जाएंगे और कुछ इस तरीके से प्रश्न होंगे आपके प्रश्न पत्र में। और 10 अंक के जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के जवाब पर आपको मिलेगा 1 अंक। इसके पश्चात जो दूसरा प्रश्न पूछा जाएगा वो होगा अति लघु उत्तरीय प्रश्न, जो जिसका जवाब देख लें, एक शब्द या एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। और कुल प्रश्नों की संख्या होगी प्रश्न पत्र पर 8, जवाब देने होंगे 5 प्रश्नों के और अंक प्रति प्रश्न 2 हैं, इसलिए कुल अंक आपको हासिल होंगे 10।
10 वस्तुनिष्ठ में, 10 अति लघु उत्तरीय में, कुल मिला के 20 अंक आए। लघु उत्तरीय प्रश्न 15 से 20 शब्दों में उत्तर दीजिए और यहाँ पे भी प्रश्नों की संख्या होगी 8, जवाब देने होंगे आपको 4 और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको 5 अंक दिए जाएंगे। तो यहाँ पे अंक आएंगे आपके 20। और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न 50 से 60 शब्दों में उत्तर दीजिए। 2 प्रश्नों के उत्तर लिखें, प्रश्न होंगे 4, उत्तर देने होंगे 2, प्रत्येक के लिए 10-10 अंक यानी 20 अंक। तो कुल मिला के 60 अंकों की परीक्षा आपको देनी है और प्रायोगिक 40 अंक, जिसमें 16 अंक उत्तीर्णांक है और यहाँ पे 18 से 24, तो हम लोग मान लें कि 24 यहाँ उत्तीर्णांक।